हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं कोकोनट और olive oil से cold process soap. सबसे पहले हम अपना लाई मेजर करेंगे। ये वेइंग स्केल ज़ीरो कर दिया है और अब इसमें caustic soda ऐड करूंगा, करीब 26 ग्राम्स ऑफ caustic soda. ये जो रेसिपी बता रहा हूँ ये नोट कर लीजिएगा आप, साथ साथ आपको हेल्प होगी इसमें। 26 ग्राम्स ऑफ caustic soda मैंने ले लिया है। अब इसमें हम लोग नेक्स्ट स्टेप वाटर ऐड करेंगे। फिर से वेइंग स्केल को जीरो कर दिया है, 60 ग्राम्स ऑफ वाटर। ये हो गया हमारा 60 ग्राम वाटर, 60 ग्राम्स ऑफ वाटर, बिल्कुल ठीक। अब इस लाई सॉल्यूशन को बनने देते हैं थोड़ी देर, इसमें हीट जनरेट होगी, उसको छोड़ देते हैं और अपना बाकी का काम करते हैं। ये coconut oil ले लिया मैंने, मैक्स केयर का है, ऑनलाइन मंगाया था, वर्जिन coconut oil है। ये ऑयल पोर करेंगे। ये ऑयल मैंने 58 ग्राम्स इस कंटेनर में डाल लिया है। अब बारी आती है olive oil की। ये मैंने डेलमोंट का olive oil मंगाया है, ये भी ऑनलाइन ही मंगाया था, अमेज़न से ही मंगाया था। पोमेस olive oil है और ये हम इसमें पोर करेंगे। Coconut oil के साथ ही हमने डालना है इसको। सिर्फ दो ही ऑयल यूज कर रहे हैं, बहुत ज्यादा ऑयल यूज नहीं कर रहे। Coconut oil जो होता है वो हार्ड ऑयल में माना जाता है और olive oil जो होता है वो सॉफ्ट ऑयल होता है। तो soap बेसिकली सॉफ्ट ऑयल और हार्ड ऑयल का कॉम्बिनेशन होता है। ये हमने एक सौ, एक सौ चार ग्राम हमने ये ले लिया है olive oil. अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, मिक्स होने देंगे, बहुत अच्छे से अच्छे से मिक्स करना है इसको। अब आएगा नेक्स्ट स्टेप, इसमें धीरे धीरे कास्टिक डालेंगे जो हमारी कूल डाउन हो गई है। बहुत धीरे धीरे डालने हैं, बिल्कुल जल्दी नहीं करनी। ये धीरे धीरे डाल रहे हैं क्योंकि इसमें olive oil की परसेंटेज बहुत ज्यादा है तो ये थोड़ा सा पतला ही रहेगा, ट्रेसिंग के बाद भी थोड़ा पतला रहेगा और पोर करने में आसानी रहेगी। और olive oil का soap जो होता है वो बहुत सॉफ्ट होता है स्किन पे, और ये जो जितने भी आप मार्केट में देखते हैं सोप्स, ये सोप्स इसका मुकाबला कर ही नहीं सकते। जो हम soap अपने घर पे बना रहे हैं इस क्वालिटी का मुकाबला ये बाहर वाले मार्केट वाले सोप्स कर ही नहीं सकते किसी भी लेवल पे। थोड़ी सी और बची है, इसको डालेंगे। ये मैं यूज कर रहा हूँ patchouli Fragrance, ये essential oils है, मुझे बहुत पसंद है। और एक इसमें मैं डालूंगा साथ साथ Lavender. ये Lavender essential oil है, ये मैंने चांदनी चौक से लिया था, मुझे इसकी Fragrance बहुत अच्छी लगती है और वो इसमें डालेंगे। ये डाल दिया है Lavender essential oil. अब इसको अच्छे से मिक्स करना है हमने, फिर हमारा soap ऑलमोस्ट रेडी हो जाएगा पोर करने के लिए। बिल्कुल खाली कर दिया मैंने essential oil की ये बॉटल।
अच्छे से मिक्स करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे, जितना अच्छे से करेंगे उतना बढ़िया रहेगा। ये ट्रेसिंग देखिए आप एक बार, have a look at it. ये देखो इस तरीके से होगा। आप भी जब साबुन बनाएंगे तो देख लेना इस टाइप की ट्रेसिंग रहेगी। और अच्छे से मिक्स करे जा रहे हैं इसको हम। जितना अच्छा मिक्स होगा उतना फाइन आपका soap होगा। अब टाइम आ गया है पोर करने का। ये मैं इसको पोर कर लेता हूं। एक बार कंसिस्टेंसी जरूर देखना आप ध्यान से, इतनी ही रहेगी कंसिस्टेंसी आपकी भी। अगर फॉर्मुलेशन सेम होगी तो इतनी कंसिस्टेंसी रहेगी। अब क्योंकि ये cold process soap है तो इसको हमें 24 आवर्स तो छोड़ना ही पड़ेगा। उसके बाद 4 वीक्स। ये हमने थोड़ा सा और बचा है हमारा, तो उस सैंपल के तौर पे एक मोल्ड में डाल दिया है ताकि एटलीस्ट पता लगे कि हमने किस टाइप का soap बनाया। ये हो गया हमारा soap रेडी। अब 24 आवर्स के बाद हम इसको अनमोल्ड करेंगे। वेट करते हैं 24 आवर्स तक का, फिर इसको अनमोल्ड करेंगे। वो प्रोसेस भी दिखाऊंगा आपको इसी वीडियो में। ये हमारा soap रेडी हो गया, ये कलर आया है soap का, ये देखो इतना बेहतरीन कलर, फाइन soap. थोड़ी सी लाइट का इशू है, नहीं तो बहुत प्यारा साबुन है। तो दोस्तों आपको आज का ये cold process soap पे वीडियो हमारा कैसा लगा हमें ज़रूर बताइए। और भी अगर आप कोई सजेशंस देना चाहते हैं या सुझाव देना चाहते हैं तो भी हमें कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.